हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको जो neet 2024 में पेपर हुआ है उसमें बायोलॉजी का जो पेपर उसको डिस्कशन करने जा रही हूँ। ठीक है, मैं इसमें क्या हुआ है कि जो जो भी क्वेश्चन आपके आए हुए हैं वो बायोलॉजी के अंदर, उन सबको NCERT से बताऊंगी कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आया है NCERT के अंदर। साथ ही साथ पेज नंबर भी दिया होगा। और जो चैप्टर आपके न्यू NCERT में है उसको मैंने ये सारे जो चैप्टर्स दे रखे हैं, जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको बताने जा रही हूँ ये सब मैंने न्यू NCERT से बताए हैं। और जो क्वेश्चंस ओल्ड NCERT से भी पूछे हैं बट उन्हें ओल्ड न्यू NCERT के अंदर डिलीट कर दिया गया है कुछ पोर्शंस को, तो वो मैं आपको ओल्ड NCERT में बताऊंगी। बट वो जो पोर्शन है ओल्ड NCERT वाला वो अब फ़िलहाल है, मतलब आपका पूछा गया है सिलेबस के अंदर इंक्लूडेड है 2025 के लिए, तो उन क्वेश्चंस को सबको बताऊंगी वन बाय वन। देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन है, हिंद सेकंड जो है आपका ऑलवेज करता, करता है DNA molecule at a particular point, उसे हम क्या बोल रहे हैं, रिकॉग्निशन सीक्वेंस बोल रहे हैं। ये ये कंसिस्ट करता है सिक्स बेस पेयर को, फोर बेस पेयर को, टेन बेस पेयर को, एट बेस पेयर, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट सिक्स बेस पेयर को। ये देखिए, it was found that Hind second always cut the DNA molecule at a particular point by recognise as a specific sequence of six base pair. ये पेज नंबर 165 पे है। जितने भी यहाँ पे दिए हुए रहेंगे वो 165, जैसे ये दे रखा है यहाँ पे 165, तो ये न्यू NCERT के अकॉर्डिंग है। और कुछ पेजेस पे अलग-अलग पेजेस से क्वेश्चंस को पूछा गया है, तो मैंने उन सबको आपका लिख दिया है कि कौन सा पेज नंबर कहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैसे कि ये क्वेश्चन था आपका, बोला गया था कि जो neet 2024 के अंदर की सिलेबस से हटा दिया गया है, बट ये पूछा गया है फिर भी। अब देखिए, parenchyma is living but collenchyma is dead, ये स्टेटमेंट जो है आपकी वो बिल्कुल गलत है कि पैरेन्काइमा तो लिविंग होता है लेकिन कोलनकाइमा डेड बोल रहा है, जबकि कोलनकाइमा भी आपका क्या होता है, लिविंग ही होता है। जिम्नोस्पर्म लैक जाइलम वेसल्स होते हैं उनके अंदर, but presence of xylem vessel जो होता है करेक्टरिस्टिक फीचर होता है एंजियोस्पर्म्स का, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। देखिए मैं आपको बता देती हूँ, स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है और सेकंड वाली ट्रू है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो जाएगा राइट आंसर। अब मैं इसको बताती हूँ, देखो यहाँ पे दे रखा है ये gymnosperm lack vessel in their xylem, और यहाँ पे देखो presence of vessel is a characteristic feature of angiosperm, ये ओल्ड NCERT से पूछा गया है। और जाइलम पैरेन्काइमा जो होता है, जहाँ भी पैरेन्काइमा वर्ड होगा वो लिविंग के लिए यूज होता है, जबकि कोलनकाइमा जो होता है वो भी लिविंग होता है बट वो डेड बोल रहा है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा उसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 103 देखिए, 103 में बोल रहा है कि जो बीटी टॉक्सिन होती है are insect group specific and code by a gene, जैसे क्राई फर्स्ट एसी बोल रहे हैं, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट है बीटी टॉक्सिन एग्जिस्ट एज, BT toxin exist as inactive prototoxin in Bacillus thuringiensis. However, after ingestion by insect, the inactive prototoxin get convert into active form due to the acidic pH of the insect gut. अब देखो जो स्टेटमेंट फर्स्ट है जो आपकी, वो आपकी क्या हो जाएगी, बिल्कुल ट्री हो जाएगी, क्योंकि जो बीटी टॉक्सिन होता है इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक होता है, और क्राई फर्स्ट एसी जो होता है वो इसको क्या करता है, कोड करता है। और जो आपकी सेकंड स्टेटमेंट हो जाएगी वो आपकी फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि ये ingestion by the insect of in, क्योंकि यहाँ पे active form due to acidic pH नहीं आएगा, यहाँ पे एल्कलाइन पीएच आएगा। देखो देख भी लीजिए आप एक बार, देखो बीटी टॉक्सिन जो होती है वो कैसी होती है, BT toxin protein exist as inactive prototoxin but once as insect inactive toxin it is convert into active form due to alkaline pH of the gut. जबकि वो क्या बोल रहा था, acidic pH of the gut बोल रहा था, ठीक है। और ये सेकंड स्टेटमेंट का वो है। और फर्स्ट का देखिए, फर्स्ट का क्या है, BT toxin are insect group specific toxin due to coded by a gene cry first A C ने, उसको हम क्या बोल रहे हैं, क्राई बोल रहे हैं। तो दोनों ऑप्शन जो है वो आपके NCERT में दे रखे हैं, ठीक है। आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following can be explain on the basis of Mendel and law, Mendel law of dominance. Mendel law of dominance के बेसिस पे कौन सा जो है ये एक्सप्लेन करता है, कौन कौन से जो करेक्ट आंसर दिए गए हैं, स्टेटमेंट दे रखी है, ये लॉ ऑफ डोमिनेंस के बारे में बता रहा है मेंडल लॉ ऑफ डोमिनेंस। यहाँ पे देखिए first option, out of one pair of factor, out of one pair of factor one is dominant other is recessive, बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट। और सेकंड देखिए, allele do not show any expression and both the character appear as such in F two generation, तो आपका ये स्टेटमेंट्स आपकी रॉन्ग हो जाएगी। Factor occur in pair in normal diploid plants, ये भी बिल्कुल सही है आपकी, जो फैक्टर अकर करते हैं पेयर में करते हैं, डिप्लॉयड प्लांट्स के अंदर करते हैं, तो सी बिल्कुल सही हो जाएगी। उसके बाद देखिए डिस्क्रीट यूनिट जो कंट्रोल कर रही है पर्टिकुलर करेक्टर को, उसके उसको हम क्या बोल रहे हैं, फैक्टर बोल रहे हैं। उसके बाद जो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, expression of only one of the parental character is found in monohybrid cross, ये भी बिल्कुल सही है। अब देखो मैं आपको बताती हूँ, इसलिए ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि स्टेटमेंट बी है जो ओनली रॉन्ग है, बाकी सारी स्टेटमेंट ठीक है। तो A C D are right and E ये सारी राइट है, बट बी जो है वो रॉन्ग है। देखिए आपको इसका एक्सप्लेनेशन दे देती हूँ, ये दे रखा जो आपका पेज नंबर 59 पे है, ये NCERT के पे law of dominance character are control by discrete unit factor बोल रहे हैं, फैक्टर अकर होते हैं पेयर में, in a dissimilar pair of factor on one member of the pair dominant and other क्या recessive, expression of only one of the parental character in monohybrid cross, ये भी बिल्कुल स्टेटमेंट दे रखी थी, तो आपके इसके हिसाब से आंसर जो हो जाएगा वो फर्स्ट हो जाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर 105 देखिए, क्वेश्चन नंबर 105 क्या है, in the given figure which thin outer wall and highly thicken inner wall. जो आउटर मेम्ब्रेन है वो आपकी हाईली क्या है, थिन है, और इनर मेम्ब्रेन हाईली क्या है, इनर थिक है। ये देखो A B A B C तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं। इसने जो आपका स्टेटमेंट है ये किसके लिए फॉलो करता है, देखो ये सब्सिडरी सेल्स हो जाएगा, ये एपिडर्मल सेल्स हो जाएगी, और आपका सी वाला जो है स्टोमेटा है और डी वाला स्टोमेटल पोर है। तो सी वाला जो ऑप्शन है स्टोमेटा जो होते हैं इनकी जो आउटर वॉल होती है वो हाईली क्या होती है आपकी, थिन होती है, और इनर वॉल जो होती है थिक होती है। तो यहाँ पे देखो outer wall of the guard cells away from the stomatal pore are thin and inner wall जो होती है toward the stomatal pore highly thick. तो ये किसके बारे में बोल रहा है, गार्ड सेल्स के बारे में बोल रहा है। तो हमें ये डायग्राम पता होना चाहिए तभी हम इसका ऑप्शन मतलब सही आंसर मार्क कर पाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि जो ये दे रखा है किसके लिए, ये आपका गार्ड सेल्स के लिए है। तो ऑप्शन नंबर जो आपका फोर्थ हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा, C statement. Then next question देखिए, list the endangered species was related by released by, list of endangered species was released by IUCN WWF form. ये देखो जो आईयूसीएन रेड लिस्ट के अकॉर्डिंग जो एंडेंजर्ड स्पीसीज थी जो एक्सटेंशन की कगार पे हैं वो किसके अंदर आता है, आपके आईयूसीएन के अंदर आता है, ये एक्सटेंट स्पीसीज जो हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। ये पेज नंबर 221 पे दे रखा है। नेक्स्ट देखिए, जो लैक्टोज प्रेजेंट होता है ग्रोथ मीडियम के अंदर और bacteria is transported to the cell by the action of, किसकी वजह से होता है, कौन से उसकी वजह से होता है ये, बैक्टीरिया की वजह से। तो if the lactose is present in the growth medium of the bacteria the lactose is transported into the cell through the action of permease. तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 108 क्वेश्चन में क्या दे रखा है, which one of the following is not a criteria for classification of fungi. Classification of fungi जो होती है उसके बेसिस पे कौन सा क्राइटेरिया इसको फॉलो नहीं कर रहा है। ठीक है, देखो mode of nutrition, fruiting body या फिर mode of spore formation, morphology of mycelium. ठीक है, यहाँ पे देखो जो मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे आंसर नंबर छः फर्स्ट जो होगा वो उसका राइट आंसर हो जाएगा। मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे नहीं करता है, फ्रूटिंग बॉडी के बेसिस पे भी करता है, स्पोर फॉर्मेशन के बेसिस पे भी करता है, मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम के बेसिस पे भी करता है। अब इसको मैं दिखा देती हूँ, ये देखिए आप, the morphology of mycelium, mode of spore formation and fruiting body from the basis for the division of kingdom into various classes. Next question देखिए, inhibition of succinic dehydrogenase enzyme Inhibition of succinic dehydrogenase enzyme by malate is a malonate is a classical example of. देखो feedback inhibition, enzyme activation, competitive inhibition और कोफैक्टर, आंसर हो जाएगा कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन, क्योंकि देखो कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन का जो एग्जांपल दे रखा है ये inhibition of succinic dehydrogenase by malonate which closely resemble the substrate succinate in structure. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। इसका एग्जाम्पल ही पूछा था कि इस कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर का जो सक्सेनिक डिहाइड्रोजन एंजाइम है मेलोनेट, वो कौन सी इसके अंदर आता है, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन के अंदर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैच द कॉलम करना है। न्यूक्लियोलस होता है सेंट्रियोल, लाइकोप्लास्ट, ग्लूको गोल्जी अपरेटस। तो इसको न्यूक्लियोलस जो होता है वो आपका फॉर्मेशन करता है site for active ribosomal synthesis. Centriole जो है वो आपका फॉर्मेशन करता है organise like cartwheel structure. Leucoplast जो होता है वो कलरलेस होता है, ठीक है, ये फॉर्मेशन करता है आपका स्टोरिंग न्यूट्रिएंट्स का। और गोल्जी अपरेटस जो होता है वो फॉर्मेशन करता है site for formation of glycolipid and glycoprotein. तो यहाँ पे आंसर देखिए, न्यूक्लियोप्लाज्म जो होता है, the content of nucleolus is continuous with the rest of the nucleoplasm as it not a membrane bound structure, it is site for active ribosomal synthesis. तो ये किसका कर रहा है न्यूक्लियोलस, एक्टिव राइबोसोमल सिंथेसिस। ये देखो site for active ribosomal synthesis ये हो गया। और उसके बाद देखिए सेंट्रियोल की बारी, ये पेज नंबर हंड्रेड पे दे रखा है और ये ऑप्शंस जो हैं वो अलग अलग पेज से पूछे गए हैं। उसके बाद सेंट्रियोल देखो, सेंट्रियोल जो है, centriole, both the centriole in a centrosome in lie perpendicular each other which has an organized like the cart wheel. और ये ऑप्शन में आपका क्या पूछा है, सेंट्रियोल जो है वो आपका क्या है, सेंट्रियोल जो है आपका क्या है, cart wheel like structure, organisation like the cart wheel. अब नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिए, ल्यूकोप्लास्ट। देखो ल्यूकोप्लास्ट के बारे में पढ़ते हैं। ल्यूकोप्लास्ट जो होती है वो आपकी कैसी होती है, कलरलेस प्लास्टिड होती है, various shape and size store करती है न्यूट्रिएंट्स को, ठीक है, ये भी अभी देख लिया। और जबकि गोल्जी अपरेटस होता है important site for formation of glycolipid and glycoprotein, ठीक है, ये पेज नंबर 96 पे है, ये 97 पे है, ये पेज नंबर 99 पे है। अलग अलग पेजेस पे दे रखा था तो मैंने इसको एक साथ मर्ज करके आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 111, these are regarded as major cause of biodiversity loss. तो बायोडाइवर्सिटी लॉस जो हो रहे हैं, जिस इसके कौन कौन से कॉज हो रहे हैं वो, वो हम देखो हैबिटेट, ये क्या रखा है कॉज ऑफ बायोडाइवर्सिटी लॉसेस को, सबसे पहले हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, ठीक। तो कौन कौन से स्टेटमेंट हो जाएंगी कॉज ऑफ बायोडाइवर्सिटी लॉसेस के, देखो ओवर एक्सप्लोइटेशन, को एक्सटिंक्शन, म्यूटेशन आपका होगा नहीं, हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन ये भी, एंड माइग्रेशन भी नहीं होगा। तो सी और ई जिसमें ऑप्शन में भी आ रहे हैं उन्हें हटा दो। देखो ई इसमें आ रहा है, सी इसमें आ रहा है, दोनों ऑप्शन खत्म। और देखो सी इसमें भी आ रहा है तो ये भी ऑप्शन खत्म। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा। आगे इसमें लॉस भी देख लीजिए, बायोडाइवर्सिटी लॉस देखो है कौन सा दे रखा है, habitat loss and fragmentation, over exploitation, और नेक्स्ट देखिए एलियन स्पीसीज इन्वेजन और को एक्सटेंशन, ठीक है। आप क्वेश्चन नंबर 112 क्वेश्चन देखिए, क्रोमोसोम जो है become gradually visible under light microscope under during leptotene stage. The beginning of diplotene stage, chromosome become gradually visible under light microscope during leptotene stage. The beginning of leptotene stage is recognise by dissolution of synaptonemal complex. तो देखिए जो दोनों स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ट्रू है आपकी, मैं आपको दिखा देती हूँ। जो मियोसिस के बारे में पूछ रहा है, जो लिप्टोटीन स्टेज होती है chromosome become gradually visible under the light microscope और beginning of diplotene is recognise by the dissolution of synaptonemal complex. इसलिए ऑप्शन नंबर फोर्थ जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोनों स्टेटमेंट क्या है आपकी राइट है। ये आपके NCERT के पेज नंबर 126 पे दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, formation of interfascicular cambium from fully developed parenchyma cell in example of, ये किसका एग्जाम्पल होता है आपका, किसका है, डी डिफरेंशिएशन का। मैं आपको इसे दिखा देती हूँ, देखो differen-, de differentiation for example formation of meristem interfascicular cambium, इसमें क्या पूछा है, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम हो गया and cork cambium, fully differentiated parenchyma, ये सारे किसके एग्जाम्पल होते हैं, डी डिफरेंशिएशन के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्रॉपिकल रीजन्स, जो ट्रॉपिकल रीजन होता है वो शो करता है greatest level of species richness को, because क्योंकि इसके अंदर क्या क्या होता है, देखो tropical latitude have remain relatively undisturbed by million of years, hence more time was available for species diversification. Tropical environment more seasonal, जबकि यहाँ पे क्या आएगा, लेस सीजनल आएगा आपका, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट आपकी क्या हो जाएगी, रॉन्ग हो जाएगी। उसके बाद बोल रहा है more solar energy, more cell solar energy is available in tropics, बिल्कुल सही है, ठीक है। कांस्टेंट एनवायरनमेंट प्रमोट नीके स्पेशलाइजेशन, ये भी बिल्कुल सही है। Tropical environment are constant and predictable, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो A C D E, A C D E ये आपकी स्टेटमेंट सही हो जाएंगी, जबकि बी वाला गलत हो जाएगा। तो जिसमें पहले देख लेना बी ऑप्शन आ रहा है वो हटा देना, ये भी इसमें भी है, इसमें भी है, तो ऑप्शन नंबर फोर जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, spindle fibre attach to kinetochore of the chromosome during, जो स्पिंडल फाइबर अटैच होते हैं काइनेटोकोर ऑफ द क्रोमोसोम की कौन सी स्टेज के अंदर होते हैं, मेटाफेज, एनाफेज, प्रोफेज, टीलोफेज। तो आंसर जो है फर्स्ट हो जाएगा वो मेटाफेज आ जाएगा। नीचे देखिए इसका solution, spindle fibre attach to kinetochore of the chromosome, कौन सी स्टेज है ये, कौन सी स्टेज है ये, मेटाफेज स्टेज है, पेज नंबर 123 के अंदर दे रखा है।
प्लीज़ गाइज अगर ये वीडियो आपको मेरी अच्छी लग रही हो ना तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना, और मैं ऐसे ही आपका फिजिक्स का पेपर भी बनाऊंगी। और प्लीज़ लाइक ज़रूर करना वीडियो को देखने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 116, इसमें मैंने बहुत मेहनत लगाई है, बहुत मेहनत, बहुत मेहनत की है मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए, ठीक है। देखो two or more alternative form of a gene, ये किसको करता है? देखो टेस्ट क्रॉस और आपकी एलील, ये दो डेफिनेशन जो है वो NCERT के अंदर दे रखी हैं, और जो कि जो बैक क्रॉस है और आप प्लोइडी लेवल जो है वो NCERT के अंदर डायरेक्ट नहीं दे रखा, ठीक है। तो हम देखो यहाँ पे बता देते हैं, जो एलील होता है, allele genes which code, genes, genes which code for a pair of contrasting trait, उसे क्या बोलते हैं? एलील बोलते हैं, ठीक है। ये पेज नंबर 56 पे दे रखा है, ये लिख दिया है यहाँ पे। और देखो नेक्स्ट देखिए, जीन की पता चल गई टेस्ट क्रॉस की। In a typical test cross an organism showing a dominant phenotype and whose genotype is determined is crossed with the recessive parent instead of self crossing, ठीक है। सेल्फ क्रॉसिंग की वजह से उस पर क्रॉस किससे क्रॉस कराते हैं? रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं। तो एलील और टेस्ट क्रॉस की डेफिनेशन आपको ये रही। एलील देखो, एलील क्या हो जाएगा? Two or more alternative form of gene को क्या बोलते हैं हम? एलील बोलते हैं। तो ए का क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। उसके बाद जी cross of F one progeny with homozygous recessive parent, उसको किसके साथ करते हैं? टेस्ट क्रॉस के साथ करते हैं, ठीक है, ऐसे याद रखोगे। और उसके बाद जो ऑप्शन नंबर सी है, cross of one progeny with any of the parent, किसी भी पेरेंट्स के साथ कर देते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? बैक क्रॉस बोलते हैं, याद रखना। तो सी का क्या हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा, बी का फोर्थ, ए का third. Number of chromosome set in plant, जब number of chromosome set in plant ये किसके अंदर होता है? प्लॉइडी के अंदर होता है। तो डी का क्या हो जाएगा? सेकंड। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिस्थिन जो होता है एक small molecule weight, lecithin a small molecular weight organic compound found in living tissue in example of, ये किसका एग्जाम्पल होता है? फास्फोलिपिड का होता है, क्योंकि देखो यहाँ पे दे रखा है lecithin is a one example some tissue specially in the neural tissue have lipid with more complex structure. तो किसका हो गया? फास्फोलिपिड। ये रहा phosphorus have a phosphoglycerate organic compound in them, these are phospholipid, they are found in the cell membrane. तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। ये पेज नंबर 106 पे दे रखा है आपके NCERT के पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 118, the equation of Varl pair logistic growth dn by dt is equal to Rn bracket k minus n upon k. A from this equation k किसको इंडिकेट करता है? Biotic potential, carrying potential, population density, interesting rate of natural increase. तो dn by dt, dt is equal to Rn bracket k minus n जो होता है वर्ल पेयर लॉजिस्टिक ग्रोथ होता है, जो इसमें k होता है वो किसको डिनोट करती है? कैरिंग कैपेसिटी को करती है आपकी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। ये देखो दे रखा है यहाँ पे के क्या होता है आपका? कैरिंग कैपेसिटी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Next question one one nine, next question देखिए, क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम जो होता है वो ब्यूट्रिक एसिड को करता है, एक आ जाएगा थर्ड। सैक्रोमाइसिस सर्वेसिया जो होता है वो आपका किसका कर, किसको करता है, वो आ जाएगा आपका इथेनॉल को करता है। तो और ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम जो है वो आपका सी का क्या आ जाएगा, फोर्थ आ जाएगा। साइक्लोस्पोरिन ए जो है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम को करता है। स्ट्रेप्टोकाइनेज स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस जो है स्पीसीज वो किसको करेगी, आपकी स्ट्रेप्टोकाइनेज को करेगी। तो ये देखो स्ट्रेप्टोकोकस में ये स्ट्रेप्टोकाइनेज, इससे याद रखोगे। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटिलिकम में ब्यूट्रिक एसिड, ऐसे याद रखोगे। तो ये ब्यूट्रिक एसिड और ऑप्शन नंबर सेकंड जो जाएगा राइट आंसर, ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का फोर्थ। ये देखो क्लोस्ट्रीडियम ब्यूट्रिक एसिड को बैक्टीरिया होता है वो किसको करता है, ब्यूट्रिक एसिड को। और आपका जो नीचे देखो, नीचे देखो आपका जो स्ट्रेप्टोकाइनेज सैक्रोमाइसिस सर्वेसिया जो होता है कमर्शियल प्रोडक्शन होता है किसके, इथेनॉल के लिए। स्ट्रेप्टोकाइनेज जो होता है प्रोड्यूस करता है बैक्टीरिया स्ट्रेप्टोकोकस को। और साइक्लोस्पोरिन ए जो होता है यूज़ करता है इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट, मतलब और भी मैंने इसमें बताते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, ठीक है, ये हो गए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो capacity to generate a whole plant from any cell of the plant, उसको हम क्या बोलते हैं, टोटिपोटेंसी बोलते हैं। ध्यान रखना ये इस चैप्टर को बोल तो गया, दिया गया था कि आपका उसमें से हटा दिया है सिलेबस में से, बट देखो फिर भी क्वेश्चन में इसका वो दे रखा है, क्यों, क्योंकि ये दो चैप्टर हैं आपस में रिलेट करते हैं। एक आपका strategy enhancement in food production और आपका माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, इसमें से कुछ स्टेटमेंट जो है उनको आप याद कर लेना। तो ऑप्शन नंबर फोर जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए वन ट्वेंटी वन क्या बोल रहा है, वन ट्वेंटी वन बोल रहा है identify the set of correct statement बतानी है, choose the correct answer from the given option below, ठीक है। तो flower of Vallisneria are colourful and produce nectar, नहीं जी नहीं, वेलिसनेरिया जो होता है कलरफुल नहीं होता, वो कलरलेस होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जिसमें आ रहा है उसे हटा दो आप, ए जो है इसमें हटा दो, इसे भी हटा दो। ऑप्शन नंबर थर्ड और फोर्थ में से आंसर आएगा। In most of the water pollinated species flower of water lily are not pollinated by water, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो in most of the water pollinated species the pollen grain are protected from wetting, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है आपकी, ठीक है। Pollen grain of some hydrophytes are long and ribbon, ये भी बिल्कुल सही है। In some hydrophyte the pollen grain are carried passively inside water, ये भी आपकी क्या है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। अब इसका देखो नीचे देखो, Water high high water hyacinth and water lily flower emerge above the level of water are pollinated by insect और विंड। ठीक है, ये वाटर हाइसिंथ वाटर वो से लोग मतलब बच्चे समझने लगते हैं कि ये वाटर पॉलिनेटेड होगा, बट ये वाटर पॉलिनेटेड नहीं होता। कैसा होता है? इंसेक्ट पॉलिनेटेड और विंड पॉलिनेटेड होता है। ये ये बोल रहे थे they are carried by passive water current. ये रहा प्लांट्स जैसे कि such grasses female flower remain submerged in water and pollen grain are release inside the water. Pollen grain in many such species are long ribbon like. ये लाइन भी आपकी अभी ये पूछी है। बोथ विंड और वाटर पॉलिनेटेड जो होते हैं आर नॉट वेरी कलरफुल, जबकि इसमें क्या बोल रहा था, कलरफुल होते हैं, are not colourful and do not produce nectar. तो ये देखो सही स्टेटमेंट, तो ऑप्शन नंबर जो ये था आपका उसमें ए स्टेटमेंट को हटा दिया गया था क्योंकि यहाँ पे ये दे रखी है आपकी ए स्टेटमेंट। तो ऑप्शन नंबर जो थर्ड हो जाएगा वो इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how many molecule, next question देखो, how many molecule of ATP and NADPH are required for every molecule of CO2 fixation in Calvin cycle. Calvin cycle में CO2 को फिक्स करने के लिए कितने एटीपी और एनएडीपीएच की जरूरत पड़ती है। ठीक है, देखो ये hence every CO2 molecule entering the Calvin cycle three molecule of ATP and two of NADPH are required to probably to meet this difference in number of ATP and NADPH। ठीक है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन भी बोलते हैं, जो कि डार्क रिएक्शन में बाद में यूज़ कर लिया जाता है। तो इसमें क्या हो जाएगा आपका three molecule of ATP and two of NADPH, three molecule of ATP, three molecule of ATP and two molecule of NADPH। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the cofactor of enzyme carboxypeptidase is, cofactor for the carboxypeptidase क्या होगा एग्जांपल के लिए जिंक। तो ऑप्शन नंबर फोर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, type of biodiversity conservation, the type of conservation in which the threatened species are taken out from their natural habitat and placed in special setting where they can be protected and given space, special area को हम क्या बोलते हैं, biodiversity conservation, semi conservation, in situ conservation या फिर सस्टेनेबल कंजर्वेशन। तो देखो इसका आंसर जो हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन हो जाएगा, क्योंकि एक्सट्रीम कंजर्वेशन में क्या होता है, ऑफ साइट करते हैं, लेकिन इसने क्या पूछा है आपका taken out from the natural habitat and place in setting special they can be protect and given. तो ये आपका क्या हो जाएगा, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन हो जाएगा। ये दे यहाँ पे जो दे रखा है बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। देखो इंस्टीट्यूट तो इसका हो नहीं सकता क्योंकि ऑफ साइट में होता है, और एक्सटीयू वैसे तो ये एक्सटीयू होना चाहिए था, एक्सटीयू इसमें ऑप्शन दे नहीं रखा, तो इस वजह से क्या हो जाएगा, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, A transcription unit DNA is defined as primarily by the three region in DNA and these are with respect to the upstream and downstream region. ठीक है, तो इन्हें क्या बताना है, अपस्ट्रीम एंड डाउनस्ट्रीम रीजन बताना है आपको। उसके हिसाब से जो अपस्ट्रीम होता है उसमें तीन रीजन बताने हैं आपके, क्या line wise, promoter, terminator and structural gene जो होते हैं, ये ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होती है। ये रहा ट्रांसक्रिप्शन यूनिट डीएनए, कौन कौन सी है, promoter, terminator and structural gene. तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा, promoter, structural and terminator gene. Next question देखिए, What is the fate of piece of DNA carrying only only gene of interest which is transferred into an alien organism? ठीक है, तो जो पीस ऑफ डीएनए जो होता है मॉलिक्यूल, वो only fate piece of DNA molecule जो होता है कैरी करता है only in gene of interest को, जो कि ट्रांसफर करता है एक एलियन ऑर्गेनिज्म के अंदर, उसके अंदर choose the correct answer from the given below. ठीक है, गिवन इन स्टेटमेंट्स को बताना है कौन कौन सी सही स्टेटमेंट है, कौन कौन सी नहीं है। ठीक है, the piece of DNA would be able to multiply itself independently in the progeny of the cell of the independently dependently. ठीक है, ये रहा, it may multiply and inherited along with the host DNA, तो इसके साथ कर रहा है ये, तो ऑप्शन नंबर ए तो गलत हो जाएगा, तो मतलब ये और आपका ये दो स्टेटमेंट तो हट गई। अब आगे देखिए, it may get integrate into the gene of the recipient, ये किस में वो करता है, it may get integrated into genome of the recipient, it may multiply into the inherited along the host DNA, it alien piece of DNA which has the ability to replicate. तो ये सारी स्टेटमेंट देखो यहाँ दे रखी है। Option number second, it may get integrated into the genome of the recipient, ये बिल्कुल सही है आपकी। ठीक है, it may multiply and be inherited along with the host of the DNA, it may multiply, ये it may multiply and be inherited along with the host of the DNA, तो सी बी और सी दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएँगी, राइट हो जाएँगी। The alien piece of the DNA is not an integrated part of the chromosome, जबकि ये क्या होता है, पार्ट ऑफ द क्रोमोसोम होता है। It show ability to replicate, ठीक है, which has the ability to replicate. तो इसमें दो ऑप्शन तो आपके सही हो गए, बी और सी तो बिल्कुल सही हो गए, आपकी ई स्टेटमेंट भी सही है, तो ई स्टेटमेंट सही है तो आपको देखो कॉमन मेजर आंसर लगाना है। ए तो हमारा गलत है, तो ए इसमें गलत है, इसमें भी ए गलत है, दो स्टेटमेंट हट गई, तो हमें बताना है कि कौन सा सही है। ठीक है, तो आपका ई वाली स्टेटमेंट इसमें भी आ रही है और आपकी जो डी वाली है जो वो करेक्टली ठीक नहीं है, तो आंसर जो हो जाएगा मोस्ट अप्रोप्रिएट क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा आपका।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर 127 देखिए, 127 क्या बोल रहा है, identify the part of the seed from the figure and to form root when the seed germinate. इसमें बताना है कि जब सीड जर्मिनेट करती है, देखो ये आपका क्या होता है प्लूम्यूल, ये क्या होता है आपका रेडिकल। तो आपका रेडिकल ये यहाँ पर जो होता है, रेडिकल जो होती है यहाँ पे, ये प्लूम्यूल जो होता है रेडिकल कर इसके फॉर्मेशन करती है रूट का। तो ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, राइट आंसर। देखो in majority of the dicot plant the radicle direct elongation of the radicle lead to formation of primary root which grow inside the soil, बाद में सेकेंडरी टर्सरी रूट भी बना लेती है। तो अब हमें यही बताना है कि इसमें से जो है वो रूट का फॉर्मेशन कौन करेगी। तो ऑप्शन नंबर जो सी आएगा, रेडिकल जो होती है वो किसका फॉर्मेशन करती है, रूट का फॉर्मेशन करती है। आगे देखिए, ये रेडिकल हो गई आपकी, ये कॉलियोराइजा हो गई आपकी, ये आपका प्लूम्यूल हो गया, ये कॉलियोपटाइल हो गई। क्वेश्चन नंबर 128 देखिए, which of the following is an example of actinomorphic flower. Actinomorphic flower के एग्जाम्पल बताने हैं। देखो एक्टिनोमॉर्फिक मस्टर्ड, धतूरा एंड चिल्ली। तो इसमें धतूरा जो हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, auxin is used by gardeners to prepare weed free lawn but no damage is cause to grass as auxin. तो इसमें does not affect monocotyledon plants. तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखो लिस्ट बतानी है हमें, इसमें चूज द करेक्ट ऑप्शन बताना है। राइजोपस, एस्टिलिगो, पक्सेनिया, एग्रिकस। तो देखो आपका सबसे पहले जो राइजोपस है वो क्या है, ब्रेड मोल्ड है। तो राइजोपस वाला क्या हो गया, ब्रेड मोल्ड हो गया। एक आ गया आपका थर्ड, एक का थर्ड, एक का थर्ड, तो मतलब ऑप्शन नंबर दो तो बिल्कुल गलत हो गए। सेकंड और फोर्थ में देखते हैं। उसके बाद एस्टिलेगो क्या होता है आपका, एस्टिलेगो स्मट होता है। अस्ट तो बी का आ जाएगा सेकंड, बी का क्या आ जाएगा सेकंड। अब पक्सेनिया देखिए, पक्सेनिया रस्ट फंगस होता है, पक्सेनिया क्या है, रस्ट फंगस। सी का आ जाएगा आपका क्या, सी का आ जाएगा फोर्थ। एग्रीकस क्या है, देखो एग्रीकस मशरूम होता है, एग्रीकस मशरूम, तो ए डी का आ जाएगा फर्स्ट। ऑप्शन नंबर फोर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। पेज नंबर एट्टीन पे दे रखा है। उसके बाद देखिए, pink flower snapdragon plant was crossed with red flower snapdragon, what type of phenotype is are expected in the progeny. इसका जो पेज नंबर सिक्सटी है उसका क्या दे रखा है यहाँ पे आपको कंसेप्ट दे रखा है। तो ये बोल रहा है कि जो पिंक फ्लावर है, पिंक फ्लावर स्नैपड्रैगन जो प्लांट है उसको क्रॉस किया जा रहा है रेड स्नैपड्रैगन प्लांट के साथ। तो इसने फिनोटिपिक रेशियो पूछा है। देखो आपका जो पिंक कलर होता है, वो किसको डिनोट करता है? इसको। और आपका जो रेड कलर होता है वो किसको करता है? आपको इसको। अब इनको क्या कराना है, इनका फिनोटिपिक रेशियो बताना है, ठीक है। ये हो गया आप। अब देखो यहाँ पे ये क्या है, पिंक और रेड को कर रहा है, ठीक है। इसको क्रॉस करा रहे हैं हम, आर आर की करेंगे इसके साथ, इसकी इसके साथ करेंगे। तो इसको देखो अब हमें बताना है रेड पिंक, रेड पिंक और आपका वाइट। तो रेड में कितने आ रहे हैं आपके, देखो रेड में आपके कितने आ रहे हैं दो, पिंक में कितने आ रहे हैं आपके दो, रेड में कितने आ रहे हैं आपके दो, पिंक में कितने आ रहे हैं, ये देखो पिंक में कितने आ रहे हैं आपके दो, और वाइट तो एक भी है ही नहीं। तो इसने पूछा है कि रेड और पिंक दोनों फ्लावर आने चाहिए, क्योंकि फिनोटिपिक रेशियो पूछा है इसने, ठीक है। तो red flower as well as pink flower आ जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा जो राइट आंसर हो जाएगा। जब हम रेड और वाइट को मिलाते हैं तब हमारा पिंक आता है, ठीक है। ये रेड है आपका, ये आपका रेड है, ये वाइट है, तब जाके हमारा क्या आता है, पिंक फ्लावर आता है। तो इसने पिंक के बीच में क्रॉस कराने के लिए बोला था और रेड के बीच में, तो आर आर इनके बीच में कराने के बाद इसने क्या पूछा था, इसका फिनोटिपिक रेशियो पूछा था, तब इसका आंसर देना था हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Identify the type of flower based on the position of calyx, corolla and androecium with respect to the ovary. A and B को बताना है हमें कि ए और बी क्या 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 उसके होंगे। तो देखो आपका ये क्या है, ये फर्स्ट जो वो है आपका इस डायग्राम के अंदर देखिए, फर्स्ट जो है वो किसका है, पेरीगाइनस का है, ठीक है। ये आपका ये वाला डायग्राम दे रखा है इसमें ये, तो फर्स्ट ये सेकंड बी ऑप्शन जो है वो बी एंड सी किसके हैं, पेरीगाइनस के। ये देखो इसने दोनों डायग्राम उठा के पूछ लिए हैं और ये पूछा है इन दोनों डायग्राम से किसके डायग्राम है, तो ये किसके हैं आपके, बी एंड सी पेरीगाइनस के हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following are required for the dark reaction of the photosynthesis. Dark reaction of photosynthesis के लिए क्या रिक्वायर्ड पड़ती है, light, chlorophyll, CO two, ATP, NADPH. तो देखो इसमें आपकी एक तो पड़ती है सी ओ टू की, एक पड़ती है आपकी एटीपी की और एक आपकी NADP, CO two, ATP, NADPH, इनकी डार्क रिएक्शन में पड़ती है। इनकी किस में पड़ती है, लाइट रिएक्शन में पड़ती है। तो देखो एक्सप्लेन भी कर रखा है, ऑप्शन नंबर सेकंड जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन देखिए, डार्क रिएक्शन के अंदर क्या पड़ती है, एटीपी, एनएडीपीएच, ठीक है। Hence to distinguish the dark reaction. Light reaction जो होती है वो फोटोकेमिकल रिएक्शन बोलते हैं, ये डायरेक्टली इसमें लाइट की रिएक्शन, लाइट की जरूरत पड़ती है। तो एटीपी आ गया, एनएडीपीएच, और साथ में क्या है आपका CO2, तो CO2 की भी डार्क रिएक्शन के अंदर जरूरत पड़ती है। उसके बाद question number 135, bulliform cells are responsible for. Bulliform cells किसके लिए रेस्पॉन्सिबल होती हैं? Protection, protecting the plant cell stress, increase the photosynthesis, monocot, providing large space for storage of sugar, inward curling of leaves in monocot. ये देखो ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा राइट आंसर। जो आपकी इनवर्ड कर्लिंग बुलीफॉर्म सेल्स जो होती हैं, all in leaves have absorb water and they are turgid, leaf surface exposed when they are flaccid due to water stress, they make the leaf curl inward to minimize the water loss. ये रहा इसका आंसर। तो पेज नंबर 77 पे ये दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपको अब सेक्शन बी पे आते हैं। सेक्शन बी में देखो question number 136, in C three plant some oxygen bind to rubisco hence CO two fixation जो होता है डिक्रीज कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। In C four plants mesophyll cells show very little photo respiration while bundle sheath cell जो होती हैं do not show photo respiration, जबकि ये क्या हो गया आपका फॉल्स हो गया। तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है, सेकंड आपकी रॉन्ग है। देखो ये देख लेते हैं, in C three plant some oxygen bind to rubisco hence CO two fixation is decrease, option number first तो सही हो गया बिल्कुल। अब देखो सेकंड स्टेटमेंट देख, देखते हैं, in C four plant photo respiration does not occur, this is because they have a mechanism they increase the concentration of CO2 at enzyme site, this take place at C four four acid from the mesophyll cells is broken. C four acid किसमें तोड़ा जा रहा है, मीजोफिल सेल्स के अंदर। Down bundle C cell to release O two, this result increase the intercellular concentration. जबकि सी फोर प्लांट जो बोल रहा है mesophyll cells show very little photo respiration while bundle sheath cell do not show respiration, मतलब इसने क्या बोल दिया है, अपोजिट बोल दिया है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो सही है, सेकंड फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू है, सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका पेज नंबर 147 पे दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आपको डायग्राम दे रखा है और इस डायग्राम के अकॉर्डिंग आपको ये बताना था कि ये किसके लिए फॉलो करता है। Water pollinated flower showing stamen with mucilaginous covering, cleistogamous flower showing autogamous, compact inflorescence showing completely autogamous, wind pollinated plant inflorescence so showing flowers with well expose stamens. Option number four जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। देखो इस, इसको इसने उठा के पूछ लिया यहाँ से, देखो ये स्टेटमेंट यहाँ से इसको डायग्राम को पूछा है और बोल रहा है wind pollinated plant showing compact inflorescence and well expose stamen. ये देखो इसमें wind pollinated flower inflorescence showing flower with well expose stamen, तो ऑप्शन मतलब कि डायग्राम से भी क्वेश्चन को उठा के तब पूछ लिया है। तो ये पेज नंबर 13 पे आपका दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Question number 138, match list with list second, rose, pea, cotton, mango. ठीक है, अब देखो इनकी वो बतानी है आपको। जो आपका रोज़ होता है वो किसके अंदर होता है? पेरीगाइनस फ्लावर के अंदर होता है। ठीक है, रोज़ किसके अंदर? पेरीगाइनस के अंदर। तो एक आ जाएगा सेकंड, एक का सेकंड, ऑप्शन फर्स्ट तो गलत, सेकंड भी गलत, और अब ऑप्शन नंबर थर्ड और फोर्थ में से देखते हैं। पी जो है, पी का आपका क्या आएगा? पी जो होती है मार्जिनल प्लेसेंटेशन को शो करती है, तो बी का फोर्थ, एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर फोर जो है राइट आंसर हो जाएगा। कॉटन जो होती है देखो इसमें आपकी आपका जो one margin of appearance overlap the one, ये देखो if gynoecium is situated in the centre and other part of the flower located in the rim of the same पे प्लम रोज पीच किसके होते हैं आपके? पेरीगाइनस के होते हैं। ओवरीन में हाफ इंफीरियर होती है। मैंगो एंड कोकोनट फ्रूट कैसे होते हैं? ड्री फ्रूट होते हैं। ये देखो मैंगो एंड कोकोनट कैसे हो गए? ड्री फ्रूट हो गए। ये जो है आपकी ट्विस्टेड एस्टाइवेशन के अंदर देखो, it is called twisted aestivation. Lady finger cotton, ये जो है आपके lady finger, lady finger cotton, ये आपके ट्विस्टेड उसके अंदर आ गए। और प्लम रोज पीच आपके पेरीगाइनस फ्लावर हो गए, ये आपका ट्विस्टेड हो गया, पेरीगाइनस हो गया। ड्री फ्रूट मैंगो और कोकोनट जो हो गए वो ड्री फ्रूट हो गया। मैंगो और कोकोनट कैसे हो गए? ये देखो मैंगो और कोकोनट ड्री फ्रूट हो गए। उस, उसके बाद मार्जिनल प्रेजेंटेशन का पूछा है, ये रहा मार्जिनल, तो NCERT में दिखा रखे हैं आपके। DNA present in chloroplast is, ये देखो जो डीएनए प्रेजेंट होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर, it also contain small double standard circular DNA molecule and ribosome. Page number 198 पे दे रखा है। तो डीएनए क्लोरोप्लास्ट के अंदर कैसा होता है? सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड, ये रहा circular double standard, double standard हो गया और सर्कुलर डीएनए हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one forty, 140 क्वेश्चन को देखिए। Which of the following statement is correct regarding process of replication in E coli. तो process of replication in E coli में ये देखो यहाँ पे डीएनए यहाँ पे दे रखो, ई कोलाई के अंदर दे रखा है process of replication. DNA dependent DNA polymerase easy catalyse polymerization in one direction, three five dash to three direction. देखो DNA dependent DNA polymerase catalysation for catalysis polymerization lead five dash to three direction, option number third जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। ये रहा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 141 क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following are fused in somatic hybridization involve two variety of plants. तो ये किसके लिए यूज होता है? प्रोटोप्लास्ट के लिए यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए वन फोर्टी टू क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपका, identify the step in tricarboxylic acid cycle which does not involve oxidation of substrate. किस ऑक्सीडेशन ऑफ सबस्ट्रेट में जो यूज़ नहीं होता वो सक्सिनाइल कोएंजाइम से सक्सिनिक एसिड जो होता है वहाँ पे क्या होता है, एक मॉलिक्यूल ऑफ जीटीपी सिंथेसिस का फॉर्मेशन होता है, जो कि इसमें ऑक्सीडेशन ऑफ इसमें यूज़ नहीं होती, इसलिए ऑप्शन नंबर सेकंड जो होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पेज नंबर 159 पे दे रखा है NCERT के पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैच द कॉलम क्वेश्चन बताना है। ग्लूट फोर जो होता है वो ग्लूट फोर जो होता है एनेबल करता है ग्लूकोज एनेबल ट्रांसपोर्ट सेल्स को, एनेबल ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट। ए का क्या आ जाएगा आपका, फोर्थ आ जाएगा, तो एक ही ऑप्शन है, ए का फोर्थ, ऑप्शन नंबर फोर जो राइट आंसर हो जाएगा। इंसुलिन देखिए, इंसुलिन ये दे रखा आपका, इंसुलिन ये हार्मोन के लिए, इंसुलिन हार्मोन हो गया। ट्रिप्सिन जो है वो आपका क्या एंजाइम है, ट्रिप्सिन क्या हो गया, एंजाइम हो गया। कोलाजन क्या है आपका, इंटरसेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस है, ये आपका टेबल से पूछ लिया है क्वेश्चन, पेज नंबर 109 पे टेबल 9.5 में दे रखा है इसका, इसलिए फोर्थ आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 144 क्वेश्चन देखो, spraying sugarcane crop with which of the following plant growth regulator increase the length of stem thus increase the yield. कौन सा इंक्रीज करता है, spraying sugarcane crop with gibberellin increase the length of stem thus increase the yield as much as 20 tons per acre. तो ये एक स्टेटमेंट किसके लिए आपकी, जिबरलिन के लिए दे रखी थी, ठीक है। ये देखो यहाँ पे जिबरलिन दिखा रखा है, ये पेज नंबर 176 पे दे रखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन 145 देखिए, 145 क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फ्रेडरिक ग्रिफिथ, ठीक है, इसने अलग अलग साइंटिस्ट फ्रेडरिक ग्रिफिथ जो थे उन्होंने स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया के बारे में बताया था, और कौन सा वो बताया था, ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल जो था, मतलब वो ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बताया था, ठीक है। तो इस ये आपका यहाँ ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, ये रहा ट्रांसफॉर्मेशन, एक आ जाएगा आपका थर्ड। उसके बाद फ्रे-, फ्रांसिस जैकब एंड मोनोड ने लैक ऑपरॉन के बारे में बताया था, ये रहा फ्रांसिस जैकब एंड मोनोड किसने बताया था, लैक ऑपरॉन के बारे में बताया था, ये पेज नंबर 100 पे, ये 84 पे है। हरगोविंद खुराना जो थे उन्होंने किसके बारे में बताया था, जेनेटिक कोड के बारे में बताया था। मेजलन सथाल ने किसके बारे में बताया था, आपका सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में बताया था। तो ये देखो, और chemical method develop by Hargobind Khorana, उन्होंने किसके बारे में बताया था, जेनेटिक कोड के बारे में बताया था, ठीक है। और प्रूफ किया था डीएनए सेमी कंजर्वेटिव क्रोमोसोम रेप्लिकेशन। 26 क्वेश्चन देखिए, Robert May, Alexander von Humboldt, Paul Ehrlich, David Tilman. ये देखो इसमें मैच द कॉलम बताना है आपको, ठीक है। तो Robert May place the global species diversity के बारे में एट सेवन मिलियन, ठीक है। देखो global species diversity at seven million, तो आपका क्या बोलते हैं, ए का क्या आ जाएगा, रॉबर्ट मे थर्ड आ जाएगा। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, बी का क्या आ जाएगा आपका, फर्स्ट आ जाएगा। स्पीसीज एरिया रिचनेस के बारे में बताया था। पाल एर्लिक ने किसने किसके बारे में बताया था, रॉबर्ट पोपर हाइपोथेसिस के। डेविड तिलमान ने किसके बताया, बता रहा था लॉन्ग टर्म इकोसिस्टम के बारे में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसका नीचे स्टेटमेंट भी देख लेना आप, अलग अलग पेजेस पे इस क्वेश्चन को पूछा है। पेज नंबर टू ट्वेंटी पे स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप के बारे में बताया अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने। और पेज नंबर टू टू वन पे देखो रॉबर्ट पोपर हाइपोथेसिस बताया था पार्ल एर्लिक ने, एर्लिक ने। और नेक्स्ट जो है आपका page number two two one, page number two two one David Tilman ने बताया था long term ecosystem experiment using outdoor plots provide some tentative answer. Robert Popper hypothesis किसने दी थी, स्टैंडर्ड पार्ल एर्लिक ने दी थी। ये सारे इसके क्या हो गए, आंसर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, number one forty seven, read the following statement and correct the set of correct statement in the member of Phaeophyceae के बारे में बताना है, ठीक है। एक sexual reproduction occur by biflagellated zoospores, ठीक है। Sexual reproduction is by isogamous, A वाली जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है आपकी। Sexual reproduction is by oogamous, isogamous and isogamous oogamous तीनों से होती है, तो बी स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो गई। अब बी जिसके अंदर आ जाएगा उसे हटा दो ऑप्शन, ये गया, ये भी गया, ये भी। ऑप्शन नंबर सेकंड जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। बट आगे भी देख लेते हैं। Store food in the form of carbohydrate which either may be mannitol और लेमिनेरियन, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है आपकी। मेजर फॉर्म जो होता है chlorophyll A C and carotenoid xanthophyll होता है, ये भी बिल्कुल सही है। वेजिटेटिव सेल्स अभी cellulosic wall usually covered on outside by gelatinous coating of algin, ये भी ब्राउन एल्गी को क्या करते हैं, बिल्कुल सही। सारे स्टेटमेंट जो है सही है एक्सेप्ट फॉर बी। तो यहाँ पे देखिए they possess chlorophyll A C carotenoid and xanthophyll. और नेक्स्ट देखिए आगे, फूड जो होता है स्टोर्ड होता है complex carbohydrate which may be in the form of laminarin and mannitol. Vegetative cells with cellulosic wall usually covered on outside by gelatinous coating, उसको एल्गिन बोलते हैं। एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है in most brown algae biflagellated zoospores, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आइसोगेमस एंड आइसोगेमस और ओगेमस तीनों के थ्रू हो रहा था। तो ये आपका स्टेटमेंट मैंने NCERT में दिखा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए one forty eight, one forty eight question क्या बोल रहा है, citric acid cycle, glycolysis, electron transport system, proton gradient, ठीक है, इनके बारे में बताना है। देखो टीसीए साइकिल कहाँ हो रही है आपका, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स के अंदर होती है। तो एक आ जा आपका क्या आ जाएगा, एक आएगा सेकंड। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ और सेकंड और थर्ड तीन ऑप्शन गए, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। बट फिर भी देख लेते हैं, ग्लाइकोलाइसिस जो होती है occur in cytoplasm of the cell, तो ग्लाइस बी का क्या आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम देखते हैं, ये देखिए आपका electron transport system, electron transport system is present in the inner mitochondrial membrane. उसके बाद देखो प्रोटॉन ग्रेडियंट, उसके बाद देखो जो प्रोटॉन ग्रेडियंट की बात कर रहा है, the passage of proton through the channel is coupled to catalyse site by the F one component of the production of ATP और each AP produce through intermembrane space to matrix. किसके अंदर होता है, क्या क्या आ जाएगा, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। तो ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 150 देखिए, मोनोअडल्फस, डायडल्फस, पॉलीअडल्फस, एपीअपेलस। देखो मोनोअडल्फस जो होते हैं उसमें क्या होता है, चाइना रोज, डायडल्फस में पी होता है और पॉलीअडल्फस में सिट्रस फ्रूट होते हैं आपके, ठीक है। तो मोनोअडल्फस का आपका क्या आंसर हो जाएगा, मोनोअडल्फस का आपका हो जाएगा फोर्थ, चाइना रोज, ये दे रखा आपका चाइना रोज। डायडल्फस के लिए क्या हो जाएगा, पी, तो डायडल्फस के लिए पी, ए का फोर्थ, बी का सेकंड, उसके बाद पॉली, पॉलीएडल्फस के लिए क्या हो जाएगा, सिट्रस फ्रूट, जितने भी आपके सिट्रस फ्रूट होते हैं। सी का क्या आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। एपीफाइलस जो होता है, एपीफाइलस जो होते हैं अटोस perianth of flower of lily, तो इस क्या हो जाएगा, डी का आ जाएगा आपका थर्ड, डी का क्या आ जाएगा थर्ड, ए का फोर्थ, बी का सेकंड, सी का फर्स्ट, ऑप्शन नंबर फोर जो हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। अगर ये वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर देना।